नमस्कार, मैं दीपिका Being Mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे नन्हे से बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो होता है उनके लाइफ में, उनके डेवलपमेंट के लिए, वो होता है माँ का दूध। और माँ के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है अपने बच्चे को अपना दूध पिलाना। माँ जब अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती है ना, तो माँ बहुत सारी बीमारियों से बच जाती हैं, जैसे कि उन्हें ब्रेस्ट कैंसर नहीं होता है, बहुत और भी इस तरह की बहुत सारी खतरनाक बीमारियाँ होती हैं जिससे माँ बच जाती है। और सबसे ज़्यादा कॉमन रीज़न, माँ का जो आफ्टर डिलीवरी वेट बढ़ जाता है ना, उससे भी माँ बच सकती है अगर माँ अपने बच्चे को अपना दूध पिलाए। दूसरा, इमोशनल जो डेवलपमेंट होता है ना माँ और बच्चों का एक दूसरे के लिए, उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और बच्चे के लिए तो माँ का दूध अमृत ही है, क्योंकि बच्चे का डेवलपमेंट पूरा का पूरा जो उनका शारीरिक और मानसिक विकास होता है ना, जब बच्चा न्यूबॉर्न होता है तो बहुत अच्छे से और बहुत आसानी से हो जाता है जब बच्चा जो है अपनी माँ का दूध पीता है। पर आप सभी को ये बात बहुत अच्छे से पता भी होगा कि आजकल के टाइम में जहाँ इतनी तेज़ी से साइंस इतनी आगे बढ़ रहा है, इतना जो है डेवलप कर रहा है, वहीं पर जो है कुछ छोटी चीज़ें, मतलब कुछ छोटे मिस्टेक्स के वजह से जो है आजकल हर दूसरी माँ जो है अपने बच्चे को प्रॉपर दूध नहीं सप्लाई कर पाती है। मतलब जितना दूध उनके बच्चे को पिलाना चाहिए ना, उतना दूध जो है एक माँ जो है प्रोड्यूस नहीं कर पाती है। तो आज हम अपने इस वीडियो में कुछ ज़रूरी टिप्स लेकर के आए हैं। अगर आप उसे फॉलो करेंगी तो पक्का है कि आप बहुत अच्छा दूध अपने बच्चे के लिए प्रोड्यूस करेंगी, आपका बच्चा जो है बहुत हेल्दी भी रहेगा। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन है शतावरी। शतावरी जो होता है इसके अंदर भरपूर फाइबर होता है और विटामिन ए जो है इसके अंदर भरपूर मात्रा में आपको मिल जाता है, जिससे कि आपका दूध जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है। प्लस जो शतावरी होता है ना, आपके बॉडी के अंदर जो हार्मोन दूध बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है उसको भी बढ़ाने के लिए जो है, उसको और बूस्ट करने के लिए जो है शतावरी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मतलब सारी चीज़ें एक तरफ और शतावरी एक तरफ, तो समझ जाइए कितना ज़्यादा हेल्पफुल होगा। जब भी आप आयुर्वेद में चेक करो ना तो आपको पता चलेगा कि शतावरी की क्या इंपॉर्टेंस होती है हमारे लाइफ में। हमारे बॉडी के अंदर फाइबर होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और newborn baby के लिए ना विटामिन ए और फाइबर ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करता है उनके डेवलपमेंट के लिए। तो अगर आप भी शतावरी यूज़ करेंगे ना अपने खाने में तो आप बहुत अच्छा दूध अपने बच्चे के लिए प्रोड्यूस कर सकते हैं। शतावरी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो चूज़ कर सकते हो। शतावरी जो है आपको एज अ पाउडर भी मिल जाता है, तो आप वो पाउडर दूध के साथ भी ले सकते हो, या फिर अगर आपके यहाँ पे शतावरी एज अ जड़ी बूटी मिल रहा है ना तो उसको भी आप भाप दे करके या फिर तल करके खा सकते हो।
फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बोला कि आप शतावरी का इस्तेमाल कीजिए, इससे आपको हंड्रेड परसेंट जो है बेनिफिट मिलेगा। पर साथ ही जो है ना आप थोड़ा अपने खाने पीने का भी ध्यान रखिएगा। खाने से मेरा मतलब है कि आपका जो खाना है आप हेल्दी खाना खाइएगा, फुल ऑफ न्यूट्रिशन वाला खाना खाइएगा, संपूर्ण आहार जिसे बोलते हैं ना, जो हमारे देश का पारंपरिक भोजन होता है, उस तरह का फ्रेश खाना खाइएगा। ये नहीं कि अरे थक गए हैं चलो चिप्स खा लेते हैं, चलो नूडल्स खा लेते हैं, ऐसा मत कीजिएगा। फास्ट फूड बिल्कुल अवॉइड कर दीजिएगा, भूल जाइएगा कि फास्ट फूड जैसा कुछ होता भी है, एग्जिस्ट करता है आपके लाइफ में, ऐसा भूल ही जाओ आप। आप सिर्फ फ्रेश खाना खाओ, घर का खाना खाओ। दूसरा पानी, पानी आप जितना पी सकते हो ना उतना पियो, क्योंकि पानी आप जितना अच्छा पियोगे, जितना ज़्यादा पियोगे ना उतना ज़्यादा दूध प्रोड्यूस करोगे। आपकी बॉडी जो है डिहाइड्रेट नहीं होगी, डिहाइड्रेशन से बचेगा। इससे क्या होगा, आपके बॉडी में बहुत अच्छा जो है नमी बनी रहेगी, नमी बनी रहेगी तो बहुत अच्छा आप दूध भी प्रोड्यूस कर पाओगे। इन दोनों बातों का भी ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ आप जो है ना कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा नींद लेने की, ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करने के लिए, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा रेस्ट करते हो ना, नींद लेते हो, मतलब चौबीस घंटे में एटलीस्ट जो है आप सात घंटे की नींद लेते हो, सोते हो, तो इससे भी आपका हार्मोन जो है ना वो बैलेंस होने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इससे क्या होगा ना, आपका जो शतावरी आप यूज़ कर रहे हो ना, खा पी रहे हो ना, उसमें क्या होगा कि ये जो हार्मोन को डेवलप कर रहा होगा ना दूध बढ़ाने के लिए, तो रेस्ट भी करोगे तो उसको और हेल्प मिलेगा और ज़्यादा बूस्ट करने के लिए। तो आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखिएगा, इससे आपको पक्का बेनिफिट होगा। अगर आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ इसे हर नए पेरेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।